So good morning guys और 15 जून के Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना को शुरू की किसने? मध्य प्रदेश की सरकार ने। मतलब राज्य में जो वापस आ रहे हैं ना श्रमिक, उनको रोजगार देने के लिए। फिर है भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी कि फसाई। फसाई मतलब food safety and standard authority of India के सीईओ कौन बन गए? अरुण सिंगल बन गए। इसकी जो चेयरपर्सन है पहले से, उनका नाम है रीटा टायोटिया। फिर है प्रवासियों के लिए, अच्छा यहाँ पे ऊपर वाले से एक प्रश्न मैं आप लोगों से पूछूंगा, अभी वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे हम लोगों ने कब मनाया था, ये आपको बताना है। फिर है प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना शुरू की उत्तराखंड की सरकार ने। इसमें भी यही है, उत्तराखंड लौट करके जो युवा आ रहे हैं, जो कारीगर आ रहे हैं, उनको अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। फिर है अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया अपन ने? 29 मई को। याद रखना ये जो माउंट एवरेस्ट है इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। फिर है भारतीय खेल प्राधिकरण यानी कि स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के महानिदेशक का कार्यकाल अभी 2 साल के लिए बढ़ा दिया। क्या नाम है उनका? डायरेक्टर जनरल का, संदीप प्रधान। फिर है ब्रिक्स टेक प्राधिकारियों के यानी कि अथॉरिटीज के प्रमुखों की मेजबानी किसने की थी अभी, मतलब कहाँ पे हुई थी इनकी मीटिंग? रशिया में हुई थी। फिर है एयरलाइंस कंपनी जो है इंडिगो, उसके स्वतंत्र निदेशक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन बन गए हैं? तो वेंकटरमनी सुमंत्रन बन गए हैं। इंडिगो का हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है। फिर केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना बताया? 4.2% बताया है। स्टैटिस्टिक्स से मैंने दो पॉइंट बताए थे आपको इंपॉर्टेंट डे वाले। एक तो वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे 20 अक्टूबर को मनाते हैं, लेकिन हर 5 साल में, जैसे 2010 में मनाया, फिर 15 में, अब 2020 में मनाएंगे 20 अक्टूबर को। नेशनल स्टैटिस्टिक डे होता है जो हम हर साल मनाते हैं, 29 जून को मनाते हैं, वो याद रखना। फिर है योगेश गौड़ का निधन हो गया, ये कौन जाने माने ये गीतकार थे। फिर है वाडा ने, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने करणजीत कौर पे डोपिंग के चलते 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया। कौन थी ये करणजीत कौर, मतलब किससे संबंधित थी? ये धाविका थी, स्प्रिंटर थी। वाडा का हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में। बढ़ते आगे। फिर है नया वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की किसने? गूगल ने। तो गूगल के जो कम दिखाई देने वाले एंड्रॉयड यूजर हैं उनके लिए ये ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च करेगा और उसका नाम होगा टॉक बैक। अच्छा, वर्ल्ड ब्रेल डे हम लोगों ने कब मनाया था? 4 जनवरी को मनाया था। और याद रखना साथ में जो ब्रेल लिपि होती है उसमें 6 डॉट्स का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी गूगल के बारे में आप जानते ही हो, 1998 में स्थापना हुई थी। लेरी पेज और सर्जे बिन इसके फाउंडर थे और इसके वर्तमान में सीईओ है सुंदर पिचाई। इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो है अल्फाबेट, उसके भी सीईओ सुंदर पिचाई है। कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर। फिर the art of her deal the untold story of Melania Trump, आ, ये बुक लिखी है अभी मेलानिया ट्रंप के ऊपर, जो कि डोनाल्ड ट्रंप की धर्मपत्नी है, और इस बुक को किसने लिखा है? मैरी जॉर्डन ने लिखा है। फिर है IFFCO Tokio general insurance company ने अपना एमडी सीईओ किसे नियुक्त किया है? अनामिका रॉय को। फिर है एच यू यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, जिसका हेडक्वार्टर आपके मुंबई में है और इसके सीएमडी संजीव मेहता है। तो अभी इसने भारत में कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए किसके साथ समझौता किया? यूनिसेफ के साथ। यूनिसेफ हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क और हेनरिटा एच फोर इसकी हेड है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? United Nation International Children's Emergency Fund. UNESCO इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसके हेड है हेनरिटा एच फोर। फिर विश्व होम्योपैथी दिवस, ये हमने 10 अप्रैल को मनाया। अच्छा, हमारे आयुष मंत्री कौन है? श्रीपद येसो नायक, नॉर्थ गोवा इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, निर्वाचन क्षेत्र। फिर कौन सा शहर आईटी प्रोफेशनल्स के काम करने के लिए सबसे पसंदीदा शहर रहा? तो आंसर होगा बेंगलुरु। सेकंड नंबर पे हैदराबाद और तीसरे नंबर पे पुणे। फिर है डीजी धन डैशबोर्ड के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में डिजिटल लेन देन का सबसे लोकप्रिय साधन रहा था कौन सा? भीम यूपीआई। सेकंड नंबर पे प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट और तीसरे नंबर पे था डिजिटल कार्ड। फिर है ट्राइफेड। ट्राइफेड मतलब होता है tribal cooperative marketing development federation of India, जिसकी स्थापना 1987 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। तो अभी ट्राइफेड ने सोशल डिस्टेंसिंग पर एक डिजिटल अभियान को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो यूनिसेफ के साथ। अच्छा, ट्राइफेड का काम क्या होता है? तो आदिवासी लोगों के द्वारा जो भी उत्पाद, जो भी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं उनको बाजारों में सही दामों पर बिकवाने के लिए काम करता है ये ट्राइफेड। फिर कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए ऑपरेशन शील्ड शुरू किया किसने? तो दिल्ली ने। दिल्ली ने भी फाइव टी योजना भी शुरू की थी। यहाँ पे शील्ड का मतलब है, देखो एस मतलब होता है सीलिंग ऑफ एरिया, एच मतलब होता है home quarantine, S H I E L D, I मतलब होता है आइसोलेशन ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट्स, यानी कि जो इन्फेक्टेड पेशेंट्स हैं उनको आइसोलेट करना, S H I E L D. E मतलब होता है essential services ensured, L D. L मतलब होता है लोकल सैनिटाइजेशन और डी मतलब होता है डोर टू डोर सर्वे। फिर है किस मंत्रालय ने भारत पढ़े ऑनलाइन अभियान को शुरू किया? तो हमारे जो मानव संसाधन मंत्री हैं उन्होंने ही, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है हरिद्वार। अच्छा, मानव संसाधन मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। और बेसिकली देश में ऑनलाइन एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए ये किया गया। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कौन सा देश अपनी एक सड़क का नाम बदलकर गुरु नानक जी के नाम पर रखेगा? तो आंसर होगा ब्रिटेन। और इससे पहले आपको याद होगा इजराइल ने अपनी तेल अवीव सड़क का नाम बदल करके टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर टैगोर स्ट्रीट भी रखा था। फिर दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धा का दर्जा दिया किसने? मध्य प्रदेश सरकार ने। फिर छात्रावासों के लिए यानी कि हॉस्टल्स के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला पहला राज्य बना आपका उड़ीसा। फिर बाल मजदूरों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू की उत्तर प्रदेश की सरकार ने। तो इसमें जो श्रमिक होंगे अगर वो लड़के होते हैं तो पर मंथ हज़ार रुपये की सहायता मिलेगी, लड़कियाँ होती है तो बारह बारह सौ रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। साथ में अगर ये बच्चे बच्ची आठवीं, नौवीं, दसवीं कक्षा को पास करते हैं तो एक्स्ट्रा उन्हें छः हज़ार रुपये भी दिए जाएंगे। फिर फीफा की नई रैंकिंग आई है, उसमें भारत का स्थान क्या रहा? भारत एक सौ आठवें स्थान पर रहा है और इसमें टॉप पे रहा है बेल्जियम। पहले भी यही टॉप पे था और भारत एक सौ आठवें स्थान पर ही था। फीफा जिसकी स्थापना हुई थी 1904 में, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है और इसके प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेनिटो। फिर तमिलनाडु सरकार ने कोयम्बटूर शहर का नाम बदल करके क्या कर दिया है? तो आंसर होगा कोयम्पुथूर। एक्चुअली तमिलनाडु सरकार ने अभी टोटल 1018 जिलों व शहरों के नाम बदले हैं और तो उनमें से जैसे कि एक कोयम्बटूर हो गया, इसका नाम बदला कोयम्पुथूर कर दिया। डिंडीगुल शहर का नाम थिंडुक्कल कर दिया, तूतीकोरिन का कर दिया थुथुकुड़ी और वेल्लोर जैसे वेल्लोर का कर दिया वेल्लूर। तो इस तरह से 1018 जिलों और शहरों के नाम बदले हैं तमिलनाडु सरकार ने। फिर एक किस राज्य के मुख्यमंत्री ने आई फ्लोज नाम से बाढ़ चेतावनी सिस्टम लॉन्च किया? तो महाराष्ट्र सरकार ने। तो इससे मुंबई में मौसम की जानकारी दी जाएगी, बाढ़ वगैरह आने वाली है नहीं आने वाली है, ऐसा कुछ मतलब वार्निंग सिस्टम है एक तरीके का ये। अच्छा, यहाँ पे आई फ्लोज का मतलब क्या हो गया? इंटीग्रेटेड फ्लड वार्निंग सिस्टम। और इसी तरह से आपको याद होगा कुछ समय पहले कर्नाटक सरकार ने बेंगलुरु के लिए इसी तरह का एक वार्निंग एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था मौसम की जानकारी के लिए, मेघ संदेश एप्लीकेशन नाम है उसका। फिर ईस्टर्न नेवल कमांड के चीफ ऑफ स्टाफ कौन बन गए? विश्वजीत दास गुप्ता बन गए। ईस्टर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर विशाखापत्तनम में है। फिर किसे कोरोना वॉरियर्स को समर्पित रख हौसला हिम्मत न हार गीत लॉन्च किया? आईटीबीपी ने। फिर एक किसने कोरोना वॉरियर्स को समर्पित रख हौसला हिम्मत न हार गीत को लॉन्च किया? आईटीबीपी ने। आईटीबीपी जिसके डायरेक्टर जनरल एसएस देशवाल हैं और बीएसएफ का एडिशनल चार्जेस भी है इनके पास। फिर इलेक्ट्रिक ओवरहेड लाइन पर double decker double stack container train का संचालन करने वाला पहला देश बना भारत। मतलब जो मालगाड़ी होती है उसमें जो कंटेनर होता होता है और तो कंटेनर के ऊपर कंटेनर रख करके इलेक्ट्रिक लाइन पे इसको चलाया गया है और ऐसा करने वाला भारत पहला देश बन गया है। और कहाँ से कहाँ चली है? तो गुजरात के पालनपुर और बोटाद स्टेशन के बीच में चली है। फिर अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे कब मनाया? तो 13 जून को मनाया गया। इसकी थीम रही मेड टू शाइन। फिर किस राज्य के पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल दिया जाएगा? तो महाराष्ट्र के, और बदल करके पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन विभाग करा जाएगा। बढ़ते आगे। तो स्टडी क्वेश्चंस की बात करेंगे तो आंसर है सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर किस राज्य में है? तो ये है मध्य प्रदेश में। और सबसे कम कहाँ पर है? अच्छा, अगला प्रश्न वही है, सबसे कम शिशु मृत्यु दर ये है नागालैंड में। और अगर बात करेंगे सबसे ज्यादा जन्म दर ये किस राज्य में है? बिहार में है। और सबसे कम जन्म दर है आपकी अंडमान निकोबार में। फिर पूछा जा रहा है सबसे ज्यादा मृत्यु दर ये किस राज्य की है? ये है छत्तीसगढ़ की। और सबसे कम मृत्यु दर है दिल्ली की। एक्चुअली अभी भारत के रजिस्ट्रार जनरल ने वर्ष 2018 के लिए ये राष्ट्रीय जन्म दर, मृत्यु दर, शिशु दर पर एक डेटा जारी किया था। और याद रखना इस डेटा को नमूना पंजीकरण प्रणाली यानी कि सैंपल रजिस्टर सिस्टम कहा जाता है। तो मैंने आपको सारे बता दिए, कम ज्यादा शिशु मृत्यु दर में और जन्म दर में भी कम का और ज्यादा का बता दिया और मृत्यु दर में भी कम का और ज्यादा का बता दिया, तो ये आप ध्यान रखें। बाकी फिर है अफगानिस्तान की कैपिटल आपसे पूछी जा रही है, काबुल है। करेंसी है अफगान अफगानी और प्रेसिडेंट है अशरफ गनी। अच्छा, अभी अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के एक क्रिकेटर का नाम न्यूज में था, शफीकुल्लाह। क्यों था उनका नाम न्यूज में? छह साल का बैन लगा दिया गया उनपे। डीआरडीओ के अध्यक्ष का नाम पूछ रहे हैं, बताओ। जी सतीश रेड्डी है। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी, नासा की भी 1958 में हुई थी। और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। मोटो इसका है strength origin is in science. और डीआरडीओ दिवस कब मनाते हैं? 1 जनवरी को मनाते हैं। और अभी डीआरडीओ इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि इसने केमिकल फ्री डिसइंफेक्शन के लिए अल्ट्रा वायलेट डिसइंफेक्शन टावर बनाया था। एक Dhruvs, D H R U V S, Dhruvs नाम से अल्ट्रा वायलेट बेस्ड सैनिटाइजर भी बनाया था। काफी सारी कारण से अभी न्यूज में रहा है डीआरडीओ। फिर है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ये हम 11 मई को मनाते हैं। एक नेशनल साइंस डे भी होता है, उसको इससे कंफ्यूज मत करना। नेशनल साइंस डे हम सीवी रमन जी की याद में मनाते हैं क्योंकि उस दिन उन्होंने रमन इफेक्ट की खोज की थी, इसीलिए 28 फरवरी को हम नेशनल साइंस डे मनाते हैं। और नेशनल टेक्नोलॉजी डे अलग है, वो 11 मई को मनाते हैं। फिर इंटरनेशनल साइकिलिंग यूनियन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है आपका? ये एगल स्विट्जरलैंड में है। फ्रांस के एक साइकिलिस्ट हैं रेमी डी ग्रेगोरियो, ये भी न्यूज में थे क्योंकि इन पे 4 साल का प्रतिबंध लगा दिया गया। एक साइकिल की कंपनी आपने जरूर नाम सुना होगा, चलाई भी होगी, एटलस साइकिल है, उसने भी अपना कारोबार वगैरह अभी बंद कर दिया है। अच्छा चलो एक प्रश्न मैं आप लिख के छोड़ के जा रहा हूँ, साइकिल डे अभी अपन ने मनाया था, कब मनाया था ये आपको बताना है। और हाँ गाइज, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है, इसे लाइक शेयर करना भूल गए हैं तो प्लीज इसे एक लाइक जरूर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। और अगर आप इसे शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं तो अपने किसी एक मित्र के साथ, या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहां पे इसे शेयर जरूर कर देना। और अगर CRACK EXAM एप्लीकेशंस पे आप क्विज वगैरह सॉल्व करते हैं तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर वहां पे कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिखता है तो प्लीज उस पर एक बार क्लिक जरूर कर दिया करें। मुश्किल से एक आध सेकंड आपका खर्च होगा, लेकिन उसे एप्लीकेशन को और बेहतर बनाने में मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा, तो मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट जरूर करना। बढ़ते हैं आगे।
तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है वर्ल्ड हीमोफीलिया डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 17 अप्रैल को। और इसकी थीम क्या रही थी इस बार? गेट प्लस इन्वॉल्व्ड। फिर है विश्व विरासत दिवस, वर्ल्ड हेरिटेज डे, ये हमने 18 अप्रैल को मनाया और इसकी थीम भी थी। थीम क्या थी? Shared culture, shared heritage and shared responsibilities. अच्छा, मैंने आपको यहां से लिंक करके एक और डे याद करवाया था, ये तो विरासत है, ठीक है। और विरासत की चीजें कहाँ पे ज्यादातर पाई जाती है? म्यूजियम में। तो इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाते हैं? वो हम 18 मई को मनाते हैं, इसके जस्ट एक महीने बाद। तो दोनों याद रखना आपके लिए आसान रहेगा। फिर वर्ल्ड लीवर डे, ये हमने 19 अप्रैल को मनाया। फिर है world creativity and innovation day, यानी कि विश्व रचनात्मक व नवाचार दिवस, ये 21 अप्रैल को मनाया। फिर है वर्ल्ड अर्थ डे 22 अप्रैल को मनाया गया, जिसकी थीम थी क्लाइमेट एक्शन। एक 22 मार्च वाला डे भी याद रखो, वो होता है वर्ल्ड वाटर डे। तो ये 22 अप्रैल है, वो 22 मार्च होता है। और इस बार वर्ल्ड वाटर डे की थीम क्या रही थी? वाटर एंड क्लाइमेट चेंज। फिर है विश्व पुस्तक व कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल को मनाया। फिर है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, ये हमने 24 अप्रैल को मनाया। और विश्व मलेरिया दिवस 25 अप्रैल आप जानते ही हो। और इस बार की थीम भी वही रही जो पिछले बार की थी, zero malaria starts with me. और किस मच्छर के काटने से ये होता है मलेरिया? तो संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। फिर है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे 26 अप्रैल को मनाया। और ये तीनों डे मैंने आपको सीक्वेंस से याद करवाए हैं, 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, 26 अप्रैल। 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस और 26 अप्रैल को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे। और इसकी थीम क्या रही थी इस बार? Innovate for a green future. फिर अंतरराष्ट्रीय नृत्य दिवस 29 अप्रैल को मनाया। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करा करिए अपने दोस्तों के साथ में। अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप भी हो तो प्लीज वहां पे एक बार इस वीडियो के लिंक को शेयर जरूर कर दिया कीजिए। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, आप लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चन आपसे बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करेंगे। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।